नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अभिनव तोषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज हमारी चर्चा का विषय क्या है, चलिए इस तरीके के इंटरेस्टिंग टॉपिक तो आपको मुझसे मिलते ही रहते हैं। आज हमारी चर्चा का विषय है भौतिकी की समझ। अब ये क्या बात हुई, आप भौतिकी को कैसे समझ रहे हैं, इसके बारे में चर्चा क्या करना, हम धीरे-धीरे सारे कंसेप्ट समझते जाएंगे, लेकिन ऐसी बात नहीं है। हम जो है बात करने वाले हैं आज कि हम हमारे जो वैज्ञानिक हैं या फिर NCERT की ही बात कर लीजिए, इन्होंने हमको समझाने के लिए ऐसा कौन सा सही रास्ता अपनाया जिससे जो है हम अब जो है भौतिकी को आसानी से पूरी तरीके से समझ पाएंगे। उससे पहले हम जो है मानव आ, क्या कहना चाहिए, इतिहास के बारे में बात करेंगे। मानव विकास की जो है जो परत दर परत परत जो है जो चीज़ें घटनाएं हुई हैं उन सारी चीज़ों के बारे में बात करने लगेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार से हम अपनी समझ को विकसित करते हैं। कक्षा 11वीं के जो बच्चे हैं इनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है इस बात को समझना कि इनका जो है जो विषय जो जो डिज़ाइन है, इनकी जो पूरी जो पाठ्यपुस्तक जो लिखी गई है उसको उस प्रकार से लिखने का उद्देश्य क्या है। तो चलिए आइए देखते हैं। पेन कॉपी बिल्कुल बंद कर दीजिए, बस आप समझते रहिए, आप चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए, उसको आत्मसात कीजिए और इसी हिसाब से जो है आप अपनी प्लानिंग भी कीजिए ताकि आपका रिजल्ट सुधर सके। चलिए आइए बात करते हैं और ये है हमारा अनंत ब्रह्मांड। इस ब्रह्मांड में अरबों तारे हैं, अरबों तारों में से एक हमारा सूर्य है और इस प्रकार से इन सारे के सारे के तारों के बीच में या पिंडों के बीच में जो है आपस में जो है बलों का आदान प्रदान होता है, इंटरेक्शन होता है, इनसे प्रकाश निकलता है और ये सारी की सारी चीज़ें जो है हमारी अनंत कल्पना और हमारे ज्ञान के लिए जो है खुले हुए अनंत दरवाजों तक है। अब यहाँ पर जो है हमारे सोचने का विषय है कि इतने बड़े ब्रह्मांड के बारे में जब हम अपने सवाल पूछेंगे तो उन सवालों को का उत्तर भी तो चाहिए। अगर आपको भगवान से सीधे जो है डायरेक्ट मुलाकात हो जाए और फिर जो है अगर आप भगवान से सवाल करने लगें तो पहली बात यह है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपके सवाल क्या हैं, और दूसरी चीज़ कि अगर उन्होंने उत्तर दिए तो आपके पास उसे समझने की भी क्षमताएं होनी चाहिए। हम ठहरे मूढ़ प्राणी, तो हम जो है धीरे-धीरे करके अपनी क्षमता को विकसित करने में लगे हुए हैं। यहाँ जहाँ आप देख रहे हैं कि भैया ये एक टेक्नोलॉजी है, जब आपसे कोई बात की जाती है तो क्या कहते हैं, अरे ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है भैया, आसानी से समझ जाओगे। लेकिन कभी ना कभी रॉकेट साइंस की बात भी तो करनी पड़ेगी। अब्दुल कलाम साहब ने की। तो जब ये रॉकेट साइंस की बात है तो एक साधारण सा बच्चा जो जैसे हम पैदा हुए वैसे ही पैदा हुआ, वो जो है वही पुस्तकें पढ़ा जो हमने पढ़ी हैं और आज वो रॉकेट के मामले में काम कर रहा है। ऐसा संभव कैसे होगा? उसके ज्ञान की जो है जो ट्रेजेक्टरी है, वो जिस तरीके से अपने ज्ञान को अर्जित कर रहा है, उस विषय में बात करेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए एक मोबाइल फ़ोन है और मोबाइल फ़ोन में भी ये छोटे-छोटे जो है हज़ारों जो चीज़ें लगी हुई हैं, इन सब चीज़ों का वहाँ पर एक विशेष महत्व है। उस कोई कारण है जिसके कारण उसको इतनी छोटी सी चीज़ में लगाया गया है, वो कारण हम समझेंगे कैसे। ये एक फार्मूला वन कार है, तीन हज़ार से ज़्यादा पुर्जे होते हैं उस कार में और उसको भी बस वैसे ही चलना है जैसे हम चार चक्के लगा के एक छोटी सी जो है कार चलाते हैं, एक छोटा सा खिलौना खेलते हैं। लेकिन अब इस गति में जो है हर एक पिंड का, हर एक पार्ट का, हर एक हिस्से का अपना अपना योगदान है और वो चीज़ें हमने बनाई हैं। तो हमको भी ये सारी चीज़ें समझ में आनी चाहिए ताकि हम उसकी कम से कम मरम्मत तो कर सकें। लेकिन इन सारी चीज़ों को जो है एक साथ समझने के लिए हमारा जो प्रयास है वो शुरू तो यहाँ से होता है। एक गुफा के अंदर बैठे हुए कुछ लोग मिलकर आग जलाने की कोशिश कर रहे हैं। ये ही है हमारा असल इतिहास, ये ही है मानव की असली प्रवृत्ति, जहाँ से हम लोगों ने परत दर परत, कदम दर कदम, धीरे धीरे करके जो है अपना विकास किया और ये सारी चीज़ें बनाई। आज हम उस स्थिति में हैं कि हम अंतरिक्ष की ओर देखकर अपने सीमित ज्ञान के बारे में जो है जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं। हम ये सोच सकते हैं कि हमें अभी और कितना कुछ जानना है, लेकिन ये जानने का जो क्रम है वो कैसे होगा, चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने भौतिकी में गति के बारे में सीखने की जिज्ञासा रखी। इस त्रिविमीय थ्री dimensional जो है जो गति है उसको समझना हमारे लिए मुश्किल ना हो, इसलिए हम लोगों ने तीन परस्पर लंबवत मतलब म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक्सिस बनाए और इन एक्सिस में से एक एक करके एक एक चीज़ों पर चर्चा करना शुरू किया। तो हम क्या देखते हैं कि कक्षा 11वीं में हमारा जो सबसे पहला जो चैप्टर है, जो वास्तव में जो है Physics की बात करता है, वो बात कर रहा है एक विमीय गति की। यहाँ पर जो है हम सिर्फ एक लाइन में कोई वस्तु जो है कैसे चलती है पहले वो देखेंगे, फिर दो लाइनें मिलाकर जो है एक तल में कोई वस्तु कैसे चलती है इसको देखेंगे, और फिर हम जो है पूरे जो हमारा दृश्य जो है बनता है, एक जो हमको समझ में आने वाला ब्रह्मांड है उसके बारे में त्रिविमीय गणना करने लगेंगे। तो उसके लिए पहले हम क्या सीख रहे हैं, एक सिंपल लाइन में चलने की गति। अब उसी प्रकार से ये एक कार है जिसमें बहुत सारे पुर्जे हैं, इसका जो है एक आकार है, इसकी जो है एक ऊंचाई है, इसकी इसमें जो है बहुत सारी जो है खासियतें हो सकती हैं। हमारे पास में इतनी बुद्धि नहीं है कि हम इन खासियतों के बारे में सीख सकें। तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने एक बिंदु चुना। एक छोटे से बिंदु की गति को जब हम समझने में सक्षम हो जाएंगे तो फिर जो है बिंदु से हम जो है आ जाएंगे एक डिस्क में, एक क्यूब में, और धीरे धीरे करके हम जो है कार तक का अपना सफ़र समझने लग जाएंगे अगर हम लोगों ने पहले बिंदु के बारे में तो समझ लिया। इसी प्रकार से अब आगे क्या है कि हम लोगों ने जब गति देखी तो सिर्फ गति के बारे में बात की, इतना सारा डिटेल जो है हम Physics में बात करने वाले हैं, जहां पर हम जो एक समान गति कैसी है, त्वरण वाली गति कैसी है, वो जो है बढ़ती हुई गति कैसी है, घटती हुई गति कैसी है, धनात्मक गति कैसी है, ऋणात्मक गति कैसी है, इन सारे विषय पर चर्चा करेंगे। लेकिन ये सारी चीज़ें अपने आप में जो है संभव मतलब काफ़ी नहीं है। जब हम लोगों ने गति के बारे में पढ़ा तो गति के प्रभाव देखे, लेकिन गति का कारण नहीं देखा। अब हम अगले वाले चैप्टर में क्या देखने वाले हैं कि गति का कारण क्या है, वो कौन है जो बल लगा रहा है, वो किस दिशा में बल लगा रहा है, लगाए हुए बल का प्रभाव क्या है, उससे जो है हम बाकी की चर्चा कर लेते हैं। तो हम लोगों ने इस तरीके से धीरे-धीरे जो है अपने संसार को समझने का प्रयास किया है और यही प्रयास आपको आपकी NCERT या किसी भी किताब में नज़र आता है, जहां हम लोगों ने मान लिया है कि हमको कुछ नहीं आता और उसके बाद में हम धीरे-धीरे करके सारी चीज़ें सीखने का प्रयास करते हैं। तो एक बार जब हम लोगों ने बल के बारे में सीखा तो अब जो है हम क्या करेंगे कि हम उसके बाद में जो है अपनी गेंद को थोड़ा बड़ा बनाएंगे। उसमें जो है देखिए यहाँ पर जो है एक कार तो आगे चलती है, लेकिन ये हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है एक शॉक एब्जॉर्बर लगा हुआ है और ये शॉक एब्जॉर्बर जो है सिर्फ आगे पीछे या ऊपर नीचे गति करता है और उस कार को स्थायित्व प्रदान करता है। इसी प्रकार से चक्के गोल घूम रहे हैं लेकिन फिर भी कार आगे बढ़ रही है। अगर हम चक्का सिर्फ निकाल लें और उसे गोल घुमाएं तो कहीं कोई गति नहीं होगी, कोई आगे नहीं बढ़ेगा। तो आज हमारी जो चर्चा का विषय है वो हमको ये सिखाता है कि हम लोगों ने अभी तक का सफ़र तय कर लिया है। हम लोगों ने धीरे धीरे करके एक विमीय, द्विविमीय, त्रिविमीय गति के बारे में चर्चा की। हम उन, हम लोगों ने बल देखे, बल के प्रभाव देखे, उसके कारक देखे। हम लोगों ने शक्ति की चर्चा की, कार्य की ऊर्जा की, ऊर्जा की, सारी चीज़ों की चर्चा कर ली। और अब हम बात करने वाले हैं कि अब हमारा, हमारा दिमाग बड़ा हो रहा है और उसी तरीके से हमारा वो जो बिंदु था, एक छोटा सा पॉइंट था जिसे लेकर हम लोगों ने सारी गति सीखी, अब हम उसको आकार देने वाले हैं, उसको थोड़ा बड़ा करेंगे, उसके बारे में समझेंगे, उसके अंदर जो है जो प्रभाव होने वाले हैं बाह्य कारकों के, उन सारी चीज़ों को देखेंगे। तो आप समझ लीजिए कि हमारी जो Physics है, हमारी जो भौतिकी है, वो इवॉल्व हो रही है, वो विकसित हो रही है। और अगला जो हमारा जो चैप्टर है वो इसी विकास के ऊपर है। आज हम बात करने वाले हैं कणों के बारे में, उसकी जो है जो कुल मिला के गति होती है उसके बारे में। तो हम लोगों ने गति तो पहले भी सीखी थी, अब हम अपने बिंदु को बड़ा कर रहे हैं। तो ये हमारा चैप्टर है। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को बहुत मज़ा आएगा और हम मिलकर जो है बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें सीखेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, आप इंतज़ार करिएगा और तब तक के लिए धन्यवाद।